अग्पर कापर, खीर पर कोई तो है यहाँ, जिसे यहाँ होना नहीं चाहिए चोटे मिया, यह जगा बहुत खतरनाक है, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था, तोपारा यहाँ आए, तो और छोटा कर दूगा तुम्हें तुम्हें बहुत अच्छा काम किया, उसका नतीजा भी अच्छा निकला, चलो, तुमको नहीला देता हूं, सुनाओ तुम्हें बात एक रात की, वो रात अंधेरे थी, बरसात की, चमकने से जुगनों के था वो समा, हवा में जैसे औरे चिंखारिया, बड़ी एक बच्चे के उस पे नजर, पकड़े लियाओ, एक को दौड़कर। ये हो क्या राय हमारे मुलक में? तीन दिन में दो कतल, वो भी जवान मौतर माओं के! आप विक्र ना करें जलाल, कातल चाहे जो भी हो, लेकिन बहुत जल्द हमारी गिरफ्त में होगा! होना भी चाहिए चाचाजान! इससे पहले के वो औरों का अपना निशाना बनाए, गिरफ्तार कर लीजी उसे फॉरण! खेर? क्या कदम उठाए आपने उसे अपने गिरफ्त में लेने के लिए? उसे गिरफ्त में लेने के लिए हमारे पास जाल, भाले, हतकड़ी और कंबल भी है अब बुचान! पर वो कातिल है कहाँ? वो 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 बीरबल जी बताएंगे! जापना हमने दोलों शवों को परिक्षन के लिए वैज जी के पास भेज दिया है! ताकि अगर कातिल ने कोई सुराग छोड़ा हो तो उसका पता हमें चल सके और कतल करने का तरीका में! लेकिन कतल करने की वज़ा हमारे समझ में नहीं आ रही है! वज़ा हमें तो समझ में आ गई है! हवस! दोनों महतरमाएं खुबसूरत और गैर शादी शुदा थी! उन्हें देखकर उसके अंदर का फेड़िया बहार आ गया होगा! अगर अंदर का फेड़िया भार आता तो कतल करने के बाद कातिल दोनों लाशों को बाइज़त कफन में लपेट कर नहीं छोड़ा! यह भी तो हो सकता है कि उन महतरमाओं ने मरने से पहले उस कातल से इज़त से बात की हो और बदले में उस कातल ने उने इज़त दी हो? जापना, गजब हो गया जापना जापना अब ही अभी हमारी स्पाइयों को बाजार में एक और मैला की लाश मिली है कफन में लिपती हुई या जापना अफसुस की बात है क्या हमारे मुल्क में मुधर्मा है महिफूस नहीं है जाहिए गिरफतार कर लीजिए इससे पहले कि वो कातिल औरों को नुक्सान पोचा है जाहिए ढूंड़े उसे जाहिए जीजाबन ढूंड़ना भी मुश्किल है उसे क्योंकि ये लड़कियों के सवपे ऐसा कुछ नहीं मिला जो की कातिल की तरों कुछ रखर कर सके लेकिन आपको इने देख कर ये तो समझ में आ गया होगा ना कि ये काम किसी हवस के मारे ढरिंदे का है नहीं कामरान जी नहीं इन पे हाता पाएगा कोई निसान है और नहीं इनसे जवरजस्टी की गई है लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है। कामरां जी, ये कतल वास्ना के वज़े से या फिर लूट पार्ट की वज़े से नहीं किये गए। देखे, इस लड़की के शेरी पर अब भी इसके जेवर है। एक बात तो गौर तलब की है। ये देखी। अब वो इधर आईए। ये देखी। दोनों लड़कीों की पेट पर एक जैसे निशाद। जी, लेकिन इस पार से इनकी हत्या नहीं हुई है। इनकी हत्या सर पे चोट लगने के वज़े से हुई है। इन दोनों का पेट काटकर फिर से उसे सिला गया है। दोनों का पेट काट कर फिर से सिल दिया गया वे जी, इनका कोई अंग निकाला गया है? आँ, जी नहीं, सब सही सलामत है दोनों हतियां ये की तरह हुई है? ये कादल तो हमें सर फिरा लगता है ऐसा लग रहा जैसे से कतल करने में बहुत मज़ा रहा हूं मजा नइए कामरां जी, मकसत. ये कतल किसी मकसत से किये जा रहे है. वो कातिल कुछ दून रहा है जो उसे अभी तक मिला नहीं. मतलब? मतलब ये कि वो कातिल और हद्ट्याय करने की कोशिश कर सकता है. और इस से पहले कि वो ये कोशिश करे, हमें उसे पकड़ना होगा कहां जा रही है तिलोत माजी अरे बीरवल जी उस कातिल की चानबिन करने बाजाल जा रहे हैं तो एक बार हम भी वहां का महौल देखकर आते तिलोत माजी वो खच कातिल है कोई ईद की सजावट नहीं जो देखकर आएंगे औरे वो कातिल बड़ा शातिर है सिर्फ शातिर? आदम खोर कही है शहजादे आदम खोर बीरवल जी ने हमें बताया कि पहले वो कातिल अपने शिकार का तनक्तिन था यानि कतल करता है पहले तो वो शिकार को रिछाता है शिकार को पता भी नहीं चलता कि क्या होने वाला है और फिर जब शिकार मंत्र मुक्त हो जाता है तो धड़न! यानि तनक्तिन था सीधा शिकार पर वार! इसलिए तो हम कह रहे हैं कि अगर आप हमारे साथ चलेंगे ना तो आपकी जान को भी खत्रा हो सकता है नहीं हो सकता क्योंकि वो शातिर कातिल सिर्फ महतरमा को अपना निशाना बनाता है इसलिए हम तुम हभूज हैं ही और हम आपकी सुरक्षा करेंगे लेकिन शहजादे अज सुबा ही हमें वैद्य जी ने बताया कि अगर उस कातिल के काम में कोई टांग ड़ाता है ना तो वो उसका अब तनकदिन था यानि कतल कर देता है वो सब आप छोड़िया आप चलिए बहुत देर हो रहा है चलिए तिलोतमा जी हम जरूर चलते लेकिन अभी-भी हमें कुछ याद आया कि हमें अभी-भी कुछ जरूरी काम है शहजदे, क्या मसला है? तिलोतमा जी कह रही है कि वो बीरबल जी के साथ उस आदम-खोर कातिल का पता लगाने जा रही है और हम इन्हें बाहर जाने से रोक रहे हैं बिल्कुल सरी फर्वारे हैं शहजादे तिरुत्मा जी इस समय महल से बाहर जाना कत्रे से खाली नहीं होगा अरे लेक्ष लेकिन बीरबल जी ने हमें बताया है कि वो कातिल कप-कप कतल करता है अच्छा, तो ये बात है तिरुत्मा जी, राजा बीरबल जी को और क्या-क्या पता है उस कातिल के बारे में? हाँ, बस वही तो पूछने हम जा रहे हैं आप एक शणिया आई हैं ना हाई हाई देखे, शहजादे को हम समान लेंगे अब जल से जल बीरबल जी के पास चाहिए और उस कादिल के सारी जानकारी हमें ला कर दीजए हो क्या है कि हमें मेल के सारी सुरक्षा और कड़े करनी है समझ रही ना ये, जे, ये, हम बिलकुल समझ गई लेकिन शहजादे शर्दादे को हम समझा देंगे, समाल लेंगे, दिखें? राजा बीरबल जी ये जुमका कैसा लग रहा है अमपर? बहुत खुबसूरत, रानी लग रही है एक दम सच बीरबल जी, आप भी बताईए ना, कैसा है? तमा तमा जी, जुमका बहुत अच्छा है आप पर अच्छा ने लग रहा है, वैसे भी हम या लाशो की तकिकात करने के लिए हैं जुमके देखने के लिए ने, चलिए बीरबल तुमे क्या लगता है? ये कातिल कटल क्यों कर रहा है? ये तो पता नहीं यार, लेकिन उजरूर कुछ धूण रहा है अरे, ऐसे नापाक इरादों के साथ क्या डूण रहा है, जहन्लूं का दर्वासा? अरे, ऐसे दरिंदों को तो ना जहन्लू भी नसीब नहीं होता तरना मना है, ऐसे लोगों को उपर वाले से डर भी नहीं लगता नजरे का फर खेला, लंगोट किसी को डर ही नहीं है के उपर वाला देख रहा है और किसी को भरोसा है के उपर वाला देख रहा है लगता है चाकू बहुत खास है आपके लिए क्या हम इसे देख सकते हैं? नहीं, क्या? तुमने कहा ना, ये चाकू मेरे लिए खास है, इसलिए हां तो हम पर भी कोई तनक धिन धा नहीं हो जाएगी मतलब कयामत नहीं आ जाएगी अगर आप ये चाकू नहीं दिखाएंगे तो क्यों बड़े मियां? लगते तो इंसान जैसे हों, लेकिन ये हरकत क्या है? नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं चुनिये, सुनिये जाने दे यार उचो आमका क्यों किसी अजीब आदमी के मूह लगे? लालंगोट तीनो लड़कियों की लाशे इसी बाजार में मिली हैं हम यहां से कोई न कोई सुराग जरूर मिलेगा ऐसा करते हैं तुम दोनों बाजार की इस तरफ की दुकानों में पूछ ताच करो और हम वह इस तरफ देखते हैं जली दरना मना है दरना मना है नफिक हाँ लेंगा चोली की दुकान चल आपका नाम क्या है महतर्मा तिलोत्मा तिलोत्मा जी नाम है इनका और प्यार से ये हमें तम्मा तम्मा कहते हैं प्तिनक दिन था बहुत कुछ इस पान की तरह आपका नाम भी बहुत मिठा है और आपका हुष्ण तो हाई जैसे किमाम कठ्था इमान से बहुत लाजवाब है आप और आप बेउदा है मिया एकदम इस चाय की तरह क्या कह रहे हो मिया वही कह रही है जो आप सुन रहे हो मिया ये चाय एकदम वाईयाद है रेख लो आप खुद ही पवन जी अपने मालेक की जट उसलाएगा तो जा जल्दी से अच्छी वाले चाह लेके आजा अरे अरे आप रुकिये आप परिशान मत हुए आप बस हमारे कुछ सवालों का जवाब तनक दिंधा यानि जल्दी जल्दी दे दीजी बस हाई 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 अरे आपके लिए जवाब क्या आपके लिए तो इजान हाजर है वह हम बाद मिलेंगे पहले आप ये बताईगे के इस बाजार में तीन लड़कियों की लाशे मिली है उन तीनों में से कोई आपके इस दुकान में आया था अब ये तो लेंगा चोली के दुकान है या तो पूल सी महतरमाई आए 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 काटे ठोड़ी आए काटे चुब भी सकते हैं हमारे सीधे सीधे सवालों का सीधा सीधा जवाब दीजे आयए थी तीनों आयए थी बला के खुप्च रथी तीनों की जिनों उनके साथ कोई और था कोई नहीं था हम भी ना होचते अने इसी बात का तो अफ्रोष है खुड़ा ने बहुत जल्डी उठा लिया उन्हें थोड़ा वक्त देते तो हमारे ना सही किसी और के हो जाते है मीरबल जी आप तो अपनी गुथियों को सुलजाने में लगे रही है लेकिन हमने हमने तो कातिल को दबोज भी लिया है तीनो कतलों को जोड़ने वाली सिर्फ एक ही कड़ी है और वो है ये मनसूर भोपाली लेजा देखा आपने इसके बात करने का यही है जिसने तीनों महतरमाओं का कतल किया है माने कुछ ने किया तनाव माने कुछ ने किया राजा बेरबल जी जब वो तेनों लड़िका यहां पर आई थी तब एक अजीब सा दिखने वाला बुजर्ग उने घूर रहा था और जब वो लड़िका वाहां से गई तब वो बुजर्ग भी उनके पेछे पेछे चला गया गुप कैसे दिखता था उसका हुलिया क्या था इतना तो ध्यान नहीं लेकिन उसके चेहरे पर बहुत सारे कटेवे निशान थे जैसे अब दिखने में कोई सिपाही या शिकारी हो शुक्रिया जी चलिये अब आपका इंसाफ होगा मैंने खुछ नहीं किया चना मैं ठोड़ा बहुत गलाट बोल जाता हूँ लेकिन मैं कुनी नहीं हूँ हम आपको एक हिदाय देंगे मंसूर जबान में बहुत शक्ती होती है करवा बोलने वाले का शैद भी नहीं बिखता और मीठा बोलने वाली की मिर्च भी फिख जाती है मैं समझ दिया आगे से सभी महतरमाओं के इजट करूँगा छोड़ देजे कामराण जी यह कातिल नहीं है यह आप क्या कह रहे हैं यह बेशर्म है और निहायती बेखूफ जबके कातिल निहायती शातिर है अरे लेकिन कातिल है कौन तुम्हारे अलावा कोई नहीं जानता मेरी चाहद और तुम्ही तो हो जो उसे पूरा करोगे देखो नाराद ना हो ना मुझसे आज बादार में गिरा दिया था ना मैने तुम्हे लेकिन तुमसे ज्यादा धर्द मुझे हुआ लोग खुद को सजा भी देदी मैंने अब तुमाफ कर दो अरे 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 लोगों मिलते ही कितने खुश हो जाते हैं तो काम हुआ मेरा अब तक तो नहीं पर जल्दी हो जाएगा कितने जल्दी हो जाएगा कितने जल्दी हो जाएगा अब एक उस दिन और शिकार करना होगा अच्छी नसल के अच्छे शिकार को डुणने में वक्त तो लगता ही है पर कितना वक्त लगेगा वक्त आही गया समझो बहुत करीब आ गया है वक्त कोई भी संदिख्द व्यक्ति दिखे तो तुरंथ हमें सूचना दीजए बाकी का हम सभाल लेगे जी राजा वीरबर मैं भी जानता हूं कि वह इंसान कितना खुंकार है और इसलिए उसका जल्द से जल्द पकड़ा जाना बहुत ज़रूरी है अब दरिएगा बिलकुल नहीं हम आपके आस पास ही रहेगा खुश्या रहेगा क्यासे हैं जनाब? जी हम अच्छे हैं आप बताइए हम थोड़े परिशान है आपने उस कातिल के बारे में तो सुना ही होगा जो आजकर लड़कियों का कतल कर रहा है जी सुना है बड़ा ही कतरनाक इंसान है पर हमसे जादा नहीं आप बस ये बताइए कि आपने किसी ऐसे इंसान को देखा है जिसके चहरे पर कटे हुए निशान हो जी हमने उसे तो नहीं देखा लेकिन उसने जिस मोहतरमा को मारा था उसकी लास देखी थी वो, कहां पर देखी थी यही जहां आप खड़े है हमारी दुकान के सामने ठीक उसी जगां पे आप खड़े हैं जहां पर वो लाश कफन में लिपती पड़ी थी हम तो बहुत धर गह थी पर हम से जादा नहीं डरना मना है हाँ जनाब चाय पियोगे जनाब नहीं नहीं आप यह बताइए कि आपने अपनी दुखान के आसपास किसी बूड़े आदमी को देखा है जिसके चहरे पर कटे हुए निशान हो जैसे किसी कटीली जाडियों से निकल खर आया हो क्यों आपके खेत में घुश गया है क्या नहीं नहीं हमारे खेत में क्यों घुशेगा वो इस पतेपुर में घुश गया है आपने सुना होगा कातिल है वो कातिल लड़कियों को मार रहा है पेट फार देता है एक बार पकड़ा जाएना तो उसकी गर्दन का नाप लेना है गर्दन का नाप क्यों अरे पासी का फंदा बनवाने के लिए इस भरे बाजार में लटकाएंगे उसको तर्ना मना है माफ किजी जा हूँ अपावन कौन ता हो कुछ पता चला जी नहीं भीरबल जी कहीं वो फतेपुर छोड़कर चला गया तो मतलब जब तक उस कातिल का साया यहां पर है तो क्यों नाम फतेपुर की सारी महिलाओं को कहीं और ले जाएं पावन जनाब जिने फं कुछलने का हुनर आता हो वो सापों के डर से जंगल नहीं छोड़ा करते हैं बहुत अच्छी बात कई बिरबल जी आपने मेरी तो आपसे प्रात्ना है कि जब वो खोनी आपको नजर आए तो छोड़ियेगा मत मार दीजिएगा आप फिकर मत कीजिए एक बार उसे हमारे हाथ लगने तो दीजिए फिर देखे हम उसका क्या हाल करते हैं अक्पर कापर फिरबल